कक्षा ग्यारह गणित चैप्टर दो संबंध एवं फलन। आज हम कराएंगे प्रश्नावली 2.2 का क्वेश्चन नंबर दो से लेके लास्ट तक। इस एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर एक और फुल बेसिक कंसेप्ट हम पहली वीडियो में दे चुके हैं। अगर आपने अभी तक वो पहली वीडियो नहीं देखी है तो हम उसका लिंक वीडियो के लास्ट में देंगे, आप वहां से टच करके वो वीडियो देख सकते हैं। मैं एस पी सैनी, आपका हमारे इस चैनल पे स्वागत है। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। लीजिए, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। अब इसमें हमें करना क्या है ये देखना है। तो इसमें जो है हमें क्या करना है, निम्नलिखित वास्तविक फलनों। तो वास्तविक फलन किसे कहते हैं, इसे पहली वीडियो मैंने बताया था, फिर भी मैं बता दूं। अगर x भी रियल हो, यानी कि इसकी जो डोमेन है वो भी रियल हो, और y भी रियल हो, यानी कि इसकी जो रेंज है वो भी रियल हो, डोमेन और रेंज दोनों रियल हो, तो इस तरह के फंक्शन को हम वास्तविक फलन कहते हैं। प्रांत का मतलब होता है x निकालना हमें, परिसर का मतलब y निकालना, ठीक है। तो हमें जो है x और y निकालने हैं। अब देखिए हमें फंक्शन दिया हुआ है, ये दिया हुआ है f x equal to mod of x. तो अब क्या है, x के वे मान जिसके लिए y का एक निश्चित और रियल मान प्राप्त हो उसे हम डोमेन कहते हैं, यानी प्रांत कहते हैं। तो x के मान को हम प्रांत कहेंगे कब, जब y का जो मान है वो वास्तविक और रियल हो, ठीक है, रियल प्राप्त हो। अब यहाँ पर देखिए x के स्थान पर आप कोई भी वैल्यू रख लीजिए दुनिया की, सोल्व होकर मोड के बाहर कैसी आती है, पॉजिटिव आती है, ठीक है। तो इसका मतलब x के स्थान पर तो हम नेगेटिव भी रख सकते हैं, पॉजिटिव भी रख सकते हैं, कोई भी नंबर रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और सोल्व होकर जो आएगा वो कोई ना कोई नंबर जरूर आएगा। वो अलग बात है कि यहाँ प्लस है तो बाहर माइनस हो जाएगा। तो इसकी जो डोमेन हुई यानी कि प्रांत हुआ, वो क्या हुआ, एक रियल नंबर हो गया, ठीक है। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, या minus infinite to plus infinite ऐसे भी लिख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे मैं यहाँ ब्रैकेटों का यूज होगा, इसलिए इसको बता देना भी ज़रूरी है। देखिए अगर ऐसे हो, जैसे मान लीजिए x हो, मान लीजिए a से तो बड़ा हो लेकिन b से छोटा हो, ठीक है। तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, x बिलोंग्स टू, ये वाला ब्रैकेट लगाएंगे a कॉमा बी, इसे बोलते हैं खुला ब्रैकेट यानी ओपन इंटरवल, ठीक है। और अगर यहाँ पे क्या हो, ये लेस देन इक्वल लग जाए ऐसे करके, तो हम क्या कहेंगे यहाँ पे ये x बिलोंग्स टू लिखेंगे ऐसे करके, यानी कि क्लोज इंटरवल। एक बात समझ ले, अगर यहाँ पर देखिए ब्रैकेट नहीं लगा हुआ, यानी कि यहाँ पे इक्वल नहीं लगा हुआ, केवल लेस देन लगा हुआ है, तो यहाँ ओपन इंटरवल लगाएंगे यानी कि छोटा ब्रैकेट लगाएंगे। और अगर इसमें इक्वल लगा हुआ है तो उसमें ये वाला क्लोज ब्रैकेट। और कहीं पे अगर ऐसा लिखा हो, देखिए x लेस देन b, तो x बिलोंग्स टू क्या लिखेंगे, इधर से तो क्लोज कर देंगे और इधर से ओपन कर देंगे, ठीक है। इसे बोलते हैं हाफ क्लोज्ड या हाफ ओपन। अगर ऐसा हो एक्स जो है ए से तो बड़ा है लेकिन बी के बराबर या उससे छोटा है, तो हम लिखेंगे x belongs to open interval A और क्लोज इंटरवल बी। ठीक है, ये फर्स्ट क्लास में आपने पढ़ा होगा, फिर भी आपकी नॉलेज के लिए मैंने यहाँ पर बता दिया। ठीक है, तो इसका जो प्रांत हो वो क्या हुआ, एक वास्तविक संख्या हुई। क्यों ही वास्तविक संख्या, क्योंकि x के स्थान पर हम कोई भी वैल्यू रख सकते हैं। ठीक है, अब देखिए इसका बताना हमें परिसर। परिसर क्या होगा, देखिए यहाँ समझने वाली बात है परिसर। अब देखिए x के स्थान पर आप रख तो कोई भी सकते हैं, माइनस भी रख सकते हैं, प्लस भी रख सकते हैं, लेकिन जो सोल्व होके आएगा यानी पूरा जो एफ एक्स आएगा वो हमेशा नेगेटिव रहेगा, क्योंकि बाहर माइनस रखा हुआ। मोड एक्स की तो वैल्यू हमेशा प्लस में आएगी, लेकिन बाहर एक माइनस रखा हुआ इसकी वजह से माइनस में आएगा। परिसर क्या हुआ इसका, या तो लिख दीजिए माइनस आर, यानी रियल नंबर तो होंगे लेकिन वो कैसे होंगे, माइनस में। या इसके आंसर को क्या लिख सकते हो, या इसको लिख सकते हो माइनस इन्फिनाइट टू जीरो। अब देखिए यहाँ पे जब भी इन्फाइनाइट होता है तो हमेशा ओपन इंटरवल लगता है और जीरो, इसको ऐसे भी ले सकते हो या ऐसे ले सकते हो माइनस के आर. माइनस आर का मतलब वास्तविक संख्याएं होंगी लेकिन कैसी होंगी, निगेटिव, क्योंकि बाहर माइनस लगा हुआ। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए इसका जो सेकंड पार्ट है ये मैं समझाता हूँ। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का सेकंड पार्ट, हमें इसका क्या निकालना, प्रांत निकालनी और परिसर निकालना। तो प्रांत किसा कहते हैं, एक्स के मान को, यानी एक्स के वे मान जिसके लिए एफ एक्स का वास्तविक मान प्राप्त हो। अब देखिए अंडर रूट के अंदर अगर संख्या जीरो या जीरो से बड़ी हो तभी वास्तविक होता है। तो इसका मतलब नाइन माइनस एक्स स्क्वायर यानी एफ एक्स की जो वास्तविक वैल्यू कब प्राप्त होगी, जब nine minus x square should be greater than zero. ठीक है, वास्तविक क्या होगा, एफ एक्स वास्तविक, एफ एक्स वास्तविक होगा कब होगा, यदि एफ नाइन माइनस एक्स क्या हो, जीरो के बराबर या जीरो से छोटा। अगर ये अंदर अंडर रूट के अंदर अगर माइनस में हो जाता है या जीरो से छोटा आ जाता है तो वो काल्पनिक हो जाएगा, और एफ एक्स काल्पनिक हो गया तो इसका मतलब वो इसकी जो प्रांत नहीं होगी, यानी कि अब हम इस एक्स को सॉल्व कर लेंगे, सॉल्व करके हमें प्रांत मालूम हो जाएगा। ठीक है, तो अब इसे सॉल्व करते हैं। पहले देखिए हम इसे ऐसा ले सकते हैं एक्स स्क्वायर माइनस नाइन, इसमें जब भी हम इसे इंटरचेंज करते हैं तो इसकी जो इनइक्वलिटी है वो चेंज हो जाती है, यानी कि ग्रेटर देन से हो जाती है लेस देन। जब भी हम यहाँ से माइनस कॉमन लेते हैं तो ये चेंज हो जाता है। इसे हम लिख सकते हैं ऐसे ही एक्स माइनस थ्री और x plus three less than equal to zero. तो यहाँ से जो एक्स की वैल्यू होगी जीरो करके हम निकाल लेते हैं एक यहाँ से, यानी कि एक्स की जो वैल्यू हो गई वो एक तीन आ गई और एक ये माइनस तीन आ गई। ठीक है, अब इसे हम संख्या रेखा की सहायता से निकालते हैं। कैसे देखिए, संख्या रेखा पर हम ऐसे लिख लेंगे और इसमें जो बड़ा वाला मान होगा वो इधर लिखेंगे और जो छोटा होगा वो वाला इधर लिखेंगे, और हमेशा प्लस से स्टार्ट करते हैं, प्लस माइनस प्लस। ठीक है, इस तरह से स्टार्ट करते हैं। चाहो तो आप इस तरह से दिखा सकते हो।
अब देखिए हमें जो निकालनी डोमेन निकालनी, तो यहाँ पर ज़रा ध्यान देंगे, इस वाले रिलेशन को ध्यान देंगे। यहाँ पे क्या आ रहा है, जीरो से छोटा है, ये कैसा है, जीरो छोटा, जीरो छोटा का मतलब हो गया माइनस में, और माइनस में कहाँ आ रहा है, माइनस तीन से प्लस तीन। तो इसकी जो डोमेन है यानी प्रांत है वो क्या हुआ, प्रांत हो गया x belongs to minus three to plus three, ये लगाएंगे माइनस थ्री से प्लस थ्री, ठीक है। ये क्या हो गया इसका प्रांत या डोमेन। क्यों, क्योंकि यहाँ पर जीरो से छोटा, जीरो छोटा निगेटिव, निगेटिव कहाँ पर है, यहाँ पर है। पॉजिटिव होता है थ्री टू इनफाइनाइट और minus infinite to minus three, negative है तो माइनस थ्री से प्लस थ्री, ठीक है। ये हो गया इसका प्रांत। अब हमें इसका परिसर भी निकालना, तो परिसर कैसे निकालेंगे, चलिए नेक्स्ट पेज पर बताते हैं। अब देखिए इसका जो है सेकंड पार्ट का सेकंड पार्ट, ठीक है। अब इसका हमें जो निकालना परिसर निकालना है, तो इसके लिए हम मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए, माना F x equal to y, यानी इसका जो परिसर है वो हमने वाई मान लिया, तो वाई इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा अंडर रूट नाइन माइनस के एक्स स्क्वायर। अब जरा ध्यान देंगे, देखिए यहाँ पर प्लस का निशान है, इसका मतलब वाई जो है बिलोंग्स टू कैसा हो गया, पॉजिटिव होगा, ठीक, कैसा होगा, पॉजिटिव। वाई की जो वैल्यू होगी वो कैसी होगी, पॉजिटिव होगी। अब कितनी होगी वो हमें मालूम नहीं है अभी, लेकिन इतना पता है कि जो वाई जो होगा, मैं यहाँ लिख दूँ, वाई जो होगा वो नॉन नेगेटिव होगा। वाई कैसा होगा, y not is equal to minus के आई वी ई, आई वी ई का मतलब होगा निगेटिव, ठीक है, यानी वाई जो होगा निगेटिव नहीं होगा, ठीक है। वाई कैसा नहीं होगा, माइनस निगेटिव नहीं होगा। बी लिख दो केवल, या आई मत लिखो, चलो माइनस बी लिख दो, माइनस बी का मतलब निगेटिव ही है, ठीक है। अब देखो आई वी ई भी लिख देते हैं, बी ई भी लिख देते हैं। अब यहाँ से आप इसको सॉल्व करते हैं, तो हमने क्या करा, दोनों पक्षों का स्क्वायर करा, स्क्वायर करेंगे तो यह होगा नाइन माइनस के एक्स स्क्वायर, और ये हमें चूँकि वाई निकालना, तो वाई निकालने के लिए ये एक्स स्क्वायर इधर लिया है, नाइन माइनस के y square, x is equal to क्या आ जाएगा, अंडर रूट नाइन माइनस के वाई स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे, अब यहाँ पे वही करना, हमें क्या करना है, यहाँ पे वाई निकालना, ठीक है। तो वास्तविक के लिए, वास्तविक के लिए क्या होगा, देखिए वास्तविक के लिए नाइन माइनस के y square should be greater than equal to zero. तो फिर देखिए यहाँ पे लिखा लेंगे वाई स्क्वायर माइनस के nine less than equal to zero. फिर यहाँ से वही करेंगे जो अभी हमने पहले किया था, वाई माइनस थ्री और वाई प्लस थ्री, Less than equal to zero. अब यहाँ पे जो है y की जो वैल्यू आ गई वो आ गई एक तीन और एक आ जाएगी माइनस तीन, ठीक है। अब यहाँ भी देखिए हम वही संख्या रेखा की हेल्प से निकालेंगे, संख्या रेखा की हेल्प से निकालेंगे तो क्या आएगा यहाँ पे पॉजिटिव निगेटिव, हमेशा पॉजिटिव से स्टार्ट करते हैं और चिन्ह बदलते चले जाते हैं। ये छोटा वाला पहले इधर लेंगे और बड़ा वाला इधर लेंगे, ठीक है, ऐसे आगे। अब यहाँ पे क्या निगेटिव है, निगेटिव कौन सा आ रहा माइनस थ्री से यहाँ माइनस थ्री से प्लस थ्री के बीच में, लेकिन हमने कहा कि बाई जो निगेटिव नहीं है, और जब निगेटिव नहीं है तो इसका मतलब क्या, हमें निगेटिव वाले छोड़ देने, यानी कि y जो हो गया बिलोंग्स टू क्या हो गया माइनस थ्री से प्लस थ्री, बट परंतु परंतु हमें स्टार्टिंग में दिया हुआ है कि y जो है नॉट निगेटिव है, माइनस के आई ई ये है, ये नॉन निगेटिव, नॉन निगेटिव है तो इसका मतलब ये माइनस वाले हम छोड़ देंगे, तो y कैसा हो जाएगा, इसलिए y बिलोंग्स टू हो जाएगा जीरो से, जीरो टू थ्री, ठीक है, समझ में आ गई। ये माइनस वाले क्यों छोड़ दी, क्योंकि y जो है पॉजिटिव है, यहाँ पे शुरू में ही है, y कैसा प्लस में है, यहाँ पे प्लस में है तो माइनस वाला हम नहीं लेंगे, यानी कि इस y जो इसका जो परिसर आ गया वो जीरो से थ्री हो गया। ये क्या कहलाएगा इसका परिसर, y का मतलब क्या है, परिसर जीरो से थ्री। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो ये तो आसान क्वेश्चन है, इसे तो बड़े आराम से कर ही लेंगे। तो देखिए क्या करना हमें, केवल पहले जो फंक्शन है उसको ये लिख लेना, टू एक्स माइनस फाइव, और एक्स के प्लेस पे जो हमें दे रखा वो रख देना। क्या दे रखा है यहाँ पे, जीरो दे रखा, तो एक्स बराबर जीरो पर, तो यहाँ एक्स के स्थान में क्या रख देना, जीरो रख देना। टू इंटू जीरो माइनस के फाइव, सॉल्व करेंगे आएगा माइनस के फाइव। अब क्या रख देना, सेवन रख देना। देखिए तो फर्स्ट पार्ट हो गया, सेकंड पार्ट में क्या रखना, सेवन रख देना। F x is equal to कितना है, टू एक्स माइनस फाइव और x is equal to seven पर, तो एक्स के स्थान पर क्या रख देना है, यहाँ पर सेवन रख देना। सेवन रखेंगे क्या आएगा, सात दूनी चौदह माइनस पाँच, चौदह में से पाँच गए बचा नौ, तो एफ सेवन की वैल्यू कितनी आ गई, नौ आ गई, ठीक है। और एफ जीरो की वैल्यू कितनी थी, माइनस के फाइव। अब क्या रह गया, एफ माइनस थ्री, तो माइनस थ्री कैसे निकलेगा, जो एक्स है उसके स्थान पे हमें माइनस थ्री रख देना, लो जी माइनस थ्री रख देंगे, सोल्व करेंगे, दो तिया छः माइनस पाँच, छः और पाँच कितना हो गया ग्यारह, तो एफ माइनस थ्री कितना आ गया, एफ माइनस थ्री आ गया माइनस के ग्यारह, ये आंसर। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार। अब देखिए क्वेश्चन नंबर जो चार है वो भी तीन की तरह ही है, ठीक है। हमें क्या निकालना, बस एफ की जगह टी दे रखा है, तो हमें दे रखा T C is equal to दे रखा nine C upon five plus बत्तीस। तो हमें क्या रखना है, C is equal to zero रखने, पहले जीरो रखना, फिर अट्ठाईस रखना है, माइनस दस, और फिर टी सी के स्थान पर दो सौ बारह रख देना, ठीक है। तो देखिए पहला निकालना है, हमें क्या रखना है, टी इसकी जगह टी है, ये पहले एफ था, आपको क्या दे रखा है यहाँ पर टी, इसकी जगह हमने जीरो रख दिया। अब देखिए इसको सॉल्व करेंगे, नाइन सी की जगह जीरो रख दिया, वन फाइव प्लस के बत्तीस, तो जीरो आ जाएगा, ये ये बत्तीस हो गया, तो इसका आंसर कितना आ गया, टी जीरो की जो वैल्यू हो गई वो आ गई थर्टी टू। एक आंसर तो हमारा ये हो गया। अब देखिए सेकंड वाला क्या रखना, टी की जगह अट्ठाईस रखना, तो सी इज इक्वल टू कितना, अट्ठाईस रखने तो रखो, देखो जब सी की जगह अट्ठाईस रखेंगे तो क्या आएगा, टी ट्वेंटी एट, जहाँ सी है वहाँ पर क्या रखना, अट्ठाईस रखना, अपॉन फाइव प्लस के थर्टी टू। सॉल्व कर लेते हैं, कितना आएगा, नौ अट्ठे बहत्तर का दो, नौ दूनी अट्ठारह, अट्ठारह और सात पच्चीस बटे पाँच प्लस के थर्टी टू, पाँच से भाग दे देंगे, कितना आएगा, पाँच पंजे पच्चीस, जब पूरा पूरा भाग दिया जाता है जीरो के बाद लिखते हैं फिर पाँच चौक बीस, थर्टी टू कितना आ जाएगा ये, ये जाएगा एट्टी टू पॉइंट फोर, ये आ गया टी ट्वेंटी एट। अब इसी तरह से क्या रखना, टी के स्थान, सी के स्थान में माइनस दस रख देना, सी बराबर माइनस दस रखने पर, जब माइनस दस रखेंगे तो क्या आएगा, माइनस के दस, यहाँ पर आएगा नौ इंटू माइनस दस अपॉन फाइव प्लस के थर्टी टू, तो पाँच दूनी दस, तो दो नौ अट्ठारह प्लस के थर्टी टू, कितना आ गया ये, ये आ गया बत्तीस में से अठारह जाएंगे, ये आ गया चौदह, ठीक है। अब जो तीसरा पार्ट है नेक्स्ट पेज पे कर देता हूँ। अब देखिए इसका जो फोर्थ पार्ट है उसमें सी का मान निकालना और टीसी के स्थान पर रखना, टीसी के स्थान पर कितना रखना आपके, हमें टीसी के स्थान पर रखना दो सौ बारह, दो सौ बारह और निकालना क्या हमें, निकालना है सी। तो टी सी के स्थान पर हमने क्या रख दिया, दो सौ बारह। अब इसको सॉल्व करके हम सी की वैल्यू निकाल लेंगे। कैसे सॉल्व करेंगे, पहले पक्षांतर कर लेते हैं। दो सौ बारह माइनस के बत्तीस और ये नाइन सी अपॉन फाइव, तो दो सौ बारह में से बत्तीस घटा दो, कितना बचा, बचेगा एक सौ अस्सी, नाइन सी अपॉन फाइव। अब क्या होगा, फाइव तो चले जाएगा ऊपर मल्टीप्लाई में और नौ आ जाएगा नीचे, नौ से काट दो, नौ दूनी अठारह, तो कितना आ गया सी की वैल्यू, बीस पंजे सौ, ये आंसर आ गया इसका। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखिए क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर है फाइव का फर्स्ट, निम्नलिखित में से प्रत्येक फलन का परिसर ज्ञात कीजिए। परिसर का मतलब आपके बाई निकालना, हमें एक्स नहीं निकालना। पहले क्वेश्चन लिख लेते हैं। पहला क्या है, देखिए F x is equal to two minus के थ्री एक्स, ठीक है, और एक्स क्या है, रियल नंबर है लेकिन जीरो से बड़ा है, ठीक है, ये ध्यान रखना, एक्स की जो वैल्यू जीरो से बड़ी है। अब इसके लिए हम क्या कर लेते हैं, इसे माना, यानी कि एफ एक्स को थोड़ी देर के लिए वाई मान लेते हैं। लो जी वाई मान लिया, टू माइनस के थ्री एक्स। अब यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, three x is equal to हो जाएगा टू माइनस वाई और एक्स इज इक्वल टू हो जाएगा two minus y upon three, ठीक है। अब जरा यहाँ ध्यान देना, एक्स की जो वैल्यू है वो जीरो से बड़ी होनी चाहिए, तो एक्स की वैल्यू जीरो से बड़ी कब होगी, जब ये पूरी वैल्यू जीरो से बड़ी हो, ठीक है। चूँकि यहाँ लिखेंगे, चूँकि x belongs to R and x greater than zero, ऐसा तब होगा जब टू माइनस वाई, क्योंकि एक्स इसके इक्वल है तो ये वाली चीज़ जो होनी चाहिए वो जीरो से बड़ी होनी चाहिए। फिर जब एक्स है तो एक्स की जगह हमने क्या रखा, इस वाले रिलेशन में यहाँ पर इसमें एक्स के स्थान पे रख दिया। अब इसे सोल्व कर लो, two minus y greater than zero, तीन इधर जीरो में पहुँच जाएगा, तो ये जगह टू, यानी वाई की जो वैल्यू हो गई वो टू से छोटी हो गई। तो इसे कैसे ले सकते हैं, इसको ऐसा ले सकते हैं या ऐसा ले सकते हैं, और y less than equal to two. तो इसको हम कैसे लिखेंगे, वाई बिलोंग्स टू, टू से छोटा क्या होता है, इनफाइनाइट, यानी कि माइनस इनफाइनाइट टू टू, और कैसे लिखेंगे, ओपन इंटरवल में, ये आंसर हो गया माइनस इनफाइनाइट टू टू, ये इसका आंसर हो गया, ठीक है। अब चलिए इसका जो सेकंड पार्ट है वो देखते हैं नेक्स्ट पेज पे। अब देखिए इसका second part, f x equal to क्या देखा, एक्स स्क्वायर प्लस टू, और एक्स क्या है, बिलोंग्स टू आर, यानी कि रियल नंबर है, ठीक है। तो पहले वही काम करेंगे जो पहले हमने किया था, माना एफ एक्स को हमने क्या मान लिया, y मान लिया। जब ये y मानेंगे तो y is equal to हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस टू। यहाँ से x की वैल्यू निकालेंगे, x की वैल्यू हो जाएगी y माइनस टू, यानी x is equal to हो जाएगा plus minus under root y minus two. अब देखिए यहाँ पे जो x का कहा ये वास्तविक संख्या, वास्तविक का मतलब यहाँ पे पॉजिटिव भी हो सकता है और ये निगेटिव हो सकता है, दोनों चीज़ें हो सकती है, पॉजिटिव भी और निगेटिव भी। अब कहता कि पॉजिटिव केवल धनात्मक वास्तविक संख्या तो हम माइनस नहीं लेते, तो अब यहाँ पे वास्तविक के लिए क्या होगा, लेकिन अंडर रूट के अंदर वाली जो संख्या वो ग्रेटर देन जीरो होनी चाहिए या जीरो के इक्वल होनी चाहिए। तो वास्तविक के लिए, वास्तविक के लिए क्या होगा, वास्तविक के लिए, वास्तविक के लिए y minus two should be greater than equal to zero. अब यहाँ से फिर देखिए इसकी वैल्यू हम निकाल लेते हैं, तो क्या हो जाएगी, y should be greater than equal to two. तो क्या हुआ, y बिलोंग्स टू, आप देखिए प्लस माइनस है, लेकिन यहाँ पे क्या है, जब ये पॉजिटिव आएगा तो बाहर प्लस भी हो सकती है माइनस भी हो सकती है, तो लेकिन टू से बड़ी, टू से बड़ी माइनस में तो होती नहीं है। तो आंसर क्या हुआ इसका, आपका क्लोज इंटरवल रहेगा two to infinite open interval, ये इसका आंसर हो गया। ये देखते हैं नेक्स्ट इसका थर्ड पार्ट। देखिए इसका जो थर्ड पार्ट है, थर्ड पार्ट क्या है, f x is equal to x, ठीक है, x एक वास्तविक संख्या है। अब देखिए मान लेंगे फिर यही, माना f x is equal to y, तो क्या आ जाएगा y is equal to x, तो x is equal to कितना आ गया y। अब क्या कह रहे हैं, x एक वास्तविक संख्या, जब एक x वास्तविक संख्या तो y भी तो वास्तविक हो गई। क्यों हो गई, क्योंकि x जो है वो y के बराबर है। यहाँ लिखेंगे चूंकि x बिलोंग्स टू r इसलिए y बिलोंग्स टू r। क्यों हुई, क्योंकि x is equal to y, अगर x रियल है तो y भी क्या हो गई, रियल हो गई। तो इसका आंसर क्या हुआ, y is equal to क्या, रियल, यानी कि इसका जो परिसर है वो वास्तविक संख्याओं का समुच्चय हो गया। तो यहाँ पर देखिए हमने पांच क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज में, पांच के पांच क्वेश्चन हमने करा दिए। इसके बाद हम इसकी विविध एक्सरसाइज भी कराएंगे। अगर आपको इसके सॉल्यूशन का पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप में व्हाट्सएप ग्रुप में हम इसके सॉल्यूशन का पीडीएफ डाल देते हैं, साथ में उसमें ऑनलाइन टेस्ट भी लेते हैं। अगर आपको ऑनलाइन टेस्ट देना है, अपनी प्रैक्टिस करनी है, तो उसका लिंक भी हम उसी ग्रुप में डालते हैं। तो उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप वहां से टच करके ग्रुप से जुड़ सकते हैं। अगर आपको हमारे द्वारा बनाई गई वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगली वीडियो तक के लिए हमारे चैनल बने रहें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।